पिशले काफी टाइम से शारुख खान और अटली के कुलाबरेशन के खबरे सामने आ रही थी कहा जा रहा था कि लंबे ब्रेक के बाद शारुख ने कुछ फिल्में फाइनलाइज की हैं जिन में से एक वो साउथ के सूपर हिट फिल्मेकर अटली के साथ करेंगे और अब फाइनली शारुख और अटली की इस फिल्म की इंट्रस्टिंग डीटेल्स सामने आई हैं जिसके बाद ये कहा जा सकता है कि अटली शारुख के लिए बेहत धासू प्लानिंग कर रहे हैं आपको बता दे कि मुम्माय मिरर की रिपोर्ट की मदाविक शारुख ने एक दो नहीं बलकि पूरी तीन फिल्में साइन की हैं इन तीनों फिल्मों में जो सबसे ज़्यादा सुर्खिया बटो हो रही है वो है पठान जिसमें शारुख खान दिपिका पाड़कोन के साथ नजर आएंगे वहीं दूसरी उनकी फिल्म होगी राजकुमार हिरानी के साथ जो एक सोशल कॉमेडी फिल्म होगी और तीसरी फिल्म होगी साउथ की जबदस डिरेक्टर अटली के साथ खेर अटली और सार के पिछले दो साल से कोई अच्छी स्क्रिप ढून रहे थे मगर अब लगता है क्योंने उनकी सूपर अक्शन फिल्म की स्क्रिप मिल गई है अगर खबरों की माने तो अटली की अगली फिल्म में शारुखान डबल रोल में नजर आएंगे जी हां मुंबाई मिरर की रिपोर्ट के मुदाबिक इस फिल्म में शारुख एक टॉप इंडियन इन्वेस्टिगेटिंग एजिंसी के इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर का रोल लिभाएंगे ये फिल्म शारुख के दो किरदारों के इर्द गिर्द घूमती नजर आएगी ऐसे ये पहली बार नहीं है जब शारुखान डबल रोल कर रहे हैं इससे पहले वो फिल्म डुब्लिकेट में भी डबल रोल कर चुके हैं खेर अगर पात अटली की करें तो इससे पहले भी उनकी तीन फिल्मों में वो हीरो से डबल रोल करा चुके हैं इसलिए उनके लिए ये ज़्यादा मुश्किल काम नहीं होगा क्योंकि अटली एकी फिल्म के अंदर एक आक्टर के व्यक्तित्व के अलग-अलग पहलुओं की खोच करना पसंद करते हैं फिलाल अटली अभी फिल्म की स्ट्रिप पर काम कर रहे हैं लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि शारुख खान पहले उनकी साथ शुरुआत ना करके सिधात आनन की थ्रिलर फिल्म में काम करेंगे महीं सोर्सेस के मुदाबे ये भी कहा जा रहा है कि सिधार की फिल्म करने के बाद शारुक राजकुमार हिरानी की फिल्म करेंगे जो इम्मिग्रेशन की कॉंसेट पर लिखी गई है और इन सबसे इतना तो तैह है कि स्क्रीन पर शारुक की वापसी धम्मा किदार होगी अलजाहिर है कि अटली शारुक का ये प्लान जानकर फैंस की एक्साइटमेंट काफी हाई होगी तो भई किंग खान के फैंस क्या आप तयार है अटली के साथ उनकी इस धम्माकेदार फिल्म के लिए शेर कीजे अपनी राइट कमेंट सेक्शन में